अस्सलाम वालेकुम बॉयज़। आप लोगों का जो लास्ट बोडे प्लॉट वाला लेक्चर था उसमें एक छोटा सा पोर्शन रह गया था बीच में, वो था गेन मार्जिन और फेज़ मार्जिन। तो मैं आपको पहले ये बताऊं कि गेन मार्जिन और फेज़ मार्जिन होता क्या है। It is the amount of gain for which the system remains stable, यानी कि कितना गेन है, कितना मार्जिन है हमारे पास कि आपका जो सिस्टम है ना वो स्टेबल है। आई बात समझ? और इसी तरह it is the amount of phase angle for which the system remain stable, यानी कि फ्रीक्वेंसी डोमेन के अंदर और कितना फेज़ एंगल की मेरे पास गुंजाइश है कि मेरा सिस्टम स्टेबल है। मतलब जब ये मार्जिन क्रॉस हो जाएगा तो मेरा सिस्टम अनस्टेबल हो जाएगा, राइट? तो वो अप्लाई होता है दोनों गेन के चक्कर में भी और फेज़ के चक्कर में भी। मैंने आपको बताया था कि जब भी आप फ्रीक्वेंसी की बात करते हैं तो आपके पास कुछ उसका गेन होता है और इसके अलावा कुछ उसका फेज़ एंगल होता है। जब आप दो फ्रीक्वेंसीज को आपस में कंपेयर करते हैं, आप उसका गेन भी कंपेयर करते हैं और इसके अलावा आप उसका फेज़ एंगल भी कंपेयर करते हैं। तो गेन मार्जिन क्या है कि जो भी आप लोगों का सिस्टम है, जो भी उसका ट्रांसफ़र फंक्शन है, और कितना गेन का आपके पास मार्जिन मौजूद है जिसको क्रॉस करके वो अनस्टेबल हो जाएगा, यानी कि और कितना अभी स्टेबिलिटी की रेंज में है। इसी तरह फेज़ मार्जिन है कि फेज़ एंगल कितना और दरकार हो सकता है, कि कितना और फेज़ एंगल मेरा सिस्टम अफोर्ड कर सकता है कि वो स्टेबल ही रहे। ओके, यहाँ तक बात समझ आ गई? I hope आ गई होगी। अब ये बात बोडे प्लॉट के ऊपर देखने के लिए, उसके लिए पहले ये बात समझना ज़रूरी है कि गेन क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी किसको कहते हैं और फेज़ क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी किसको कहते हैं। Gain cross over frequency is frequency at zero decibels, इसको डब्ल्यू जी कहते हैं। Phase cross over frequency is frequency at minus one eighty, इसको बाय the way W P कहते हैं। अभी दिखाता हूँ आपको। अब ज़रा ये आप लोग देखें, ये एक मैंने बोडे प्लॉट किया हुआ है। अब ये बोडे प्लॉट है, ये आपके पास मैग्नीट्यूड का प्लॉट है, ये आपके पास फेज़ एंगल का प्लॉट है, राइट। अब यहाँ पे हमने क्या चीज़ समझी, पहले मैं ये फ्रीक्वेंसीज यहाँ पे लगा रहा हूँ, उसके बाद फिर मैं गेन और फेज़ मार्जिन आपको बताता हूँ कि इसका गेन मार्जिन क्या होगा, फेज़ मार्जिन क्या होगा। गेन क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी क्या है? फ्रीक्वेंसी एट ज़ीरो डेसिबल्स। ये है आपके पास ज़ीरो डेसिबल्स, ये आपका मैग्नीट्यूड का प्लॉट है, यहाँ पे ज़ीरो डेसिबल्स है। इस पे देखो आपको पास फ्रीक्वेंसी क्या मिल रही है। मैं अज्यूम कर लेता हूँ, अगर मैं ऐसे सीधी लाइन ड्रॉ करूँ, ये तकरीबन ten S to power to से ten S to power three के दरमियान, अगर ये सौ है, ये एक हज़ार है, तो ये मैं कह सकता हूँ कि ये दो सौ के करीब है। तो ये क्या है मेरा W G gain cross over frequency. आगे बात समझ। इसी तरह अब फेज़ क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी क्या है? Phase cross over frequency is a frequency at minus one eighty. Minus one eighty पे जब मेरा ये यहाँ पे जंप करूँगा, मैं इसको यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, तो ये मेरे पास डब्ल्यू पी है और ये फ्रीक्वेंसी मेरे पास क्या बन रही है, ये टेन टू पावर ज़ीरो है और ये टेन टू पावर वन है, यानी कि ये है तकरीबन anything raise to power zero is equal to one. ये वन है और ये टेन है, तो मैं कह दूँ ये मेरे ख्याल से तकरीबन मैं इसको एट या नाइन के आसपास रखूँगा। तो ये मेरे पास तकरीबन एट पॉइंट थ्री है फेज़ क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी। और इसी तरह मैं इसको अगर कह दूँ, let's say क्या बनाया था यार, दो सौ ही बनाया था ना, तो ये दो सौ है मेरे पास गेन क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी, और ये दोनों रेडियंस पर सेकंड में है, राइट। अच्छा, I hope कि फेज़ क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी और गेन क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे चलते हैं। अच्छा, अब अगला काम आपने ये करना है कि ये जो आपके पास है ना फेज़ क्रॉस ओवर पॉइंट जो है, फेज़ क्रॉस ओवर पॉइंट इसको कहते हैं। यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी है ये फेज़ क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी है, और ये जो पॉइंट है ये है फेज़ क्रॉस ओवर पॉइंट। यहाँ से ना ऊपर की तरफ एक लाइन लगानी है आपने, मैं आपको बताता हूँ किस तरह। टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है थोड़ी सी, स्केल से नहीं लगाई। अब ज़ीरो के दरमियान में और इस पोर्शन के दरमियान में ये जो डिस्टेंस है ना डेसिबल्स में, ये तकरीबन मेरे ख्याल से सेवेंटी मैं इसको लिख देता हूँ, सेवेंटी डी बी। ओ यार, तो ये है आपके पास gain margin, right, G M. और इसके अलावा इसको अब मैं ज़रा नीचे लेके आता हूँ। अब माइनस वन एटी के दरमियान में, इस पॉइंट के दरमियान में ये वाला जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस तो खैर इसको मैं नहीं कहूँगा, ये जो मार्जिन है छोटा सा, इसको कहते हैं phase margin, P M. Okay, phase cross over frequency से ऊपर मैं पॉइंट ट्रेस करूँगा और ज़ीरो और उस पॉइंट के दरमियान में जो मेरा डिस्टेंस बनेगा वो होगा गेन मार्जिन। इसी तरह गेन क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी से मैं नीचे ट्रेस करूँगा फेज़ प्लॉट के ऊपर, वहाँ पे मेरे पास माइनस वन एटी और फेज़ पॉइंट के ऊपर जो डिस्टेंस बनेगा वो मेरे पास होगा phase margin. Okay, I hope कि गेन मार्जिन और फेज़ मार्जिन यहाँ पे निकालना आप लोगों को आ गया होगा। अब ज़रा लैपटॉप की तरफ चलते हैं।
अस्सलाम वालेकुम। तो बॉयज़, अभी मैंने आपको बता दिया है रजिस्टर के ऊपर गेन मार्जिन, फ़ेज़ मार्जिन, इस तरह की कुछ चीज़ें मैंने आपको बताई हैं थोड़ी देर पहले। अब ज़रा बात करते हैं minimum phase and non minimum phase systems. ये वैसे ही एक बीच में बात आ गई थी, transfer function having neither poles nor zeros at right half plane, right half S plane are minimum phase systems. यानी कि जब कोई भी पोल या ज़ीरो राइट हाफ प्लेन पे ना हो उसको हम कहते हैं मिनिमम फेज़ ट्रांसफ़र फंक्शंस, जबकि जिसमें ऐसी सिचुएशन नहीं है उन्हें non minimum phase transfer function कहते हैं। अब ये स्लाइड बीट में डालने का मकसद क्या था? मतलब पता है हमने पहले पोल्स और ज़ीरोज़ की कहानी में पता है हमें लोगों को कि भाई जब राइट हैंड प्लेन पे होते हैं तो वो तो अनस्टेबल होता है, और जब लेफ़्ट हैंड प्लेन पे होता है वो तो स्टेबल होता है। तो भाई बात यह है कि हम लोग इस लेक्चर के अंदर फ्रीक्वेंसीज़ को कंसिडर करें कि कौन सी फ्रीक्वेंसीज़ उसको अनस्टेबल बना रही हैं, राइट। हम लोग ये नहीं कंसिडर कर रहे कि ओवरऑल एक सिस्टम का जो रिस्पॉन्स है, जो सिस्टम का स्टेप रिस्पॉन्स है, वो स्टेबल हो सकता है, अनस्टेबल हो सकता है। अब हम फ्रीक्वेंसीज़ को कंसिडर करें। चलें, getting back to the topic. ये अभी आपको थोड़ी देर पहले मैंने बताया phase crossover frequency, gain crossover frequency, gain margin, phase margin, ये स्लाइड्स में दिया हुआ है। ये थोड़ी सी उसकी मॉडिफाइड डेफिनेशन है, चीज़ वही है, उसमें मैंने आज कोशिश की है ज़रा थोड़ा सा ना आपको सिंपल करके बताऊं कि भाई आपको मेन बात समझ में आ जाए। तो बाल चीज़ वही है, आप इसको दोबारा पढ़ लीजिएगा, बताया तो है यार अभी क्या पढ़ना है इसे। तो अब एक चीज़ यहाँ पे जहन में रखनी है आपने, रिलेटिव स्टेबिलिटी। अगर दोनों गेन मार्जिन और फेज़ मार्जिन पॉजिटिव हों तो आपका सिस्टम स्टेबल होता है। अगर गेन मार्जिन और फेज़ मार्जिन नेगेटिव हों तो आपका सिस्टम अनस्टेबल होता है। अब आप यहाँ पे हो चुके हैं कंफ्यूज, मुझे इस बात का पता है, कोई बात नहीं, आपकी कंफ्यूजन दूर करने की कोशिश करते हैं। अभी यहाँ पे देखो, मेरे माउस को फॉलो करना, अगर ऑडियो और वीडियो साथ चल रही है माउस को फॉलो करो। देखो इधर ये आ रहा है, यहाँ पे गेन मार्जिन प्लस एट डेसिबल्स, ठीक है, और गेन मार्जिन किधर है, फेज़ क्रॉसओवर पॉइंट के साथ हमने ट्रेस किया और ये हमारे पास दो एरोज आ गए। इस प्लस एट डेसिबल्स का मतलब ये है कि अगर मैं इसके अंदर एट डेसिबल ऐड कर दूं तो ये मेरा ग्राफ थोड़ा सा ऊपर जाके ज़ीरो के ऊपर आ जाएगा, राइट। जब मेरा इससे आगे चला जाएगा, इससे भी ऊपर चला जाएगा, तब मेरा गेन मार्जिन नेगेटिव हो जाएगा। और इस लाइन से ऊपर जाने का मतलब है कि मेरा मैग्नीट्यूड वाले ग्राफ में यहाँ पे ये अनस्टेबल रीजन में चला जाएगा।
राइट। इसी तरह हम यहाँ पे देखते हैं, इधर अब आप लोग देखें यहाँ पे माइनस वन एटी है, ये इधर नंबर बड़ा होता जा रहा है, जैसे हम ये नीचे की तरफ जा रहे हैं ना, सॉरी नंबर छोटा होता जा रहा है, ऊपर की तरफ नंबर बड़ा होता जा रहा है। अब ये अज्यूम कर रहा है कि ये पॉइंट जो है ना ये माइनस वन फिफ्टी नाइन है, इसमें जब वन फिफ्टी नाइन में ट्वेंटी वन ऐड होगा तो ये वन एटी जाके बन जाएगा, राइट। यानी कि ये ग्राफ थोड़ा सा इधर हो जाएगा या नीचे आ जाएगा, वॉट एवर, इस पॉइंट को नीचे लाना है। तो ये जो ट्वेंटी वन यहाँ पे आया हुआ है ना, ये इसका फेज़ मार्जिन है। मतलब ये है कि ट्वेंटी वन के बाद ये माइनस वन एटी बनेगा यहाँ पे, राइट। ये बात I hope थोड़ी सी कंफ्यूजिंग ज़रूर है, जो मैंने बातें बताई हैं इनको बार बार देखो और इसको ज़रा एक दफ़ा कंपेयर करो इसके साथ। यहाँ पे आप लोग देखें ये फेज़ मार्जिन के साथ आप ज़रा इसको ऊपर की तरफ ट्रेस करें, यहाँ पर क्या हो रहा है आपके पास, यहाँ माइनस ट्वेल्व डी बी का लैग है, यानी कि अगर इसमें माइनस ट्वेल्व और आ जाए तो फिर जाके ये स्टेबल रीजन के ऊपर आएगा। इसी तरह इसमें माइनस थर्टी और आए तो फिर जाके ये स्टेबल रीजन के ऊपर आएगा। तो अगर आपके पास गेन मार्जिन फेज़ मार्जिन दोनों पॉजिटिव हों तो आपका सिस्टम स्टेबल होता है, गेन मार्जिन फेज़ मार्जिन दोनों नेगेटिव हों तो आपका सिस्टम अनस्टेबल होता है। इसकी मैं एक और भी निशानी अब बताने लगा हूँ। अगर ये वाला जो है आपके पास गेन क्रॉसओवर पॉइंट ये पहले आ जाए तो आपका सिस्टम स्टेबल होता है, अगर फेज़ क्रॉसओवर पॉइंट पहले आ जाए तो आपका सिस्टम अनस्टेबल होता है। सबसे पहली निशानी यही है, right. Gain crossover point ये वाला है, अगर ये पहले आ जाए तो आपका सिस्टम स्टेबल होता है, अगर फेज़ क्रॉसओवर पॉइंट पहले आ जाए तो आपका सिस्टम अनस्टेबल होता है। इससे ज़्यादा आसान डेफिनेशन इसकी नहीं हो सकती। बाकी ये आपको चेक करना पड़ेगा कि भाई कितना इसके अंदर लैग आ रहा है, कितनी देर के बाद ये जाके ज़ीरो को टच करेगा और ये जाके माइनस वन एटी को टच करेगा। तो ये आपके पास हो जाएगा गेन मार्जिन, ये आपके पास हो जाएगा फेज़ मार्जिन। ओके, दोबारा वही स्लाइड आ गई, सिंपल सी बात है, कोई डिफ़िकल्ट चीज़ नहीं है। तो इसको आपने दोबारा से मैटलैब के अंदर देखना है, मैटलैब के अंदर दोबारा इसकी प्रैक्टिस करनी है, इसको समझने की कोशिश करनी है। और वही बात जो मैंने अभी आपको बताया है, गेन क्रॉसओवर पॉइंट पहले आ रहा है या फेज़ क्रॉसओवर पॉइंट पहले आ रहा है, इन दोनों पॉइंट्स को आपने देखना है, वहीं से आपको पता चल जाएगा आपका सिस्टम स्टेबल है अनस्टेबल है। अब ज़रा आगे चलते हैं।
पोलर प्लॉट ये फ्रीक्वेंसी डोमेन में मेरा सबसे फेवरेट है सीरियसली। बोडे प्लॉट भी है आगे, इसके अलावा एक निकोलस चार्ट भी आएगा आगे, लेकिन मेरा सबसे फेवरेट ये नाइक्विस्ट प्लॉट है या पोलर प्लॉट है। इसमें अब हम लोग क्या करने वाले हैं, एक दफ़ा समरी बता देता हूँ, समरी समझ में आ गई तो फिर तो कोई मसला ही नहीं है, बाकी आगे फिर एक्सप्लेन भी कर देंगे, कोई मसला नहीं है। आ, पहले आप क्या करते थे, आप एक ग्राफ बनाते थे मैग्नीट्यूड का, एक ग्राफ बनाते थे आप फेज़ का, ठीक, और फिर उसके ऊपर आप डिफरेंट प्लॉट्स करते थे। यहाँ पे नाइक्विस्ट जो अंकल हैं, जो कि यकीनन फौत हो चुके होंगे, इन्होंने काम हमारा थोड़ा सा आसान कर दिया। इन्होंने आसान किस तरह किया है वो देखो, देखो इन्होंने एक ही ग्राफ बना दिया है, एक है उसके ऊपर रियल एक्सिस, एक उस पर है इमेजिनरी एक्सिस। अभी ये ये जो नीचे जा रहा है ना ये कर्व सा, इसको ना देखो, अभी मेरे माउस को फॉलो करो। एक इमेजिनरी एक्सिस, एक रियल एक्सिस। अब आप क्या करेंगे, आप अपने सिस्टम को इस तरह से लिख देंगे, या तो इस फॉर्म में, पोलर फॉर्म में कि मैग्नीट्यूड और उसका एंगल समथिंग समथिंग, या उसको रियल प्लस इमेजिनरी की फॉर्म में लिख दें, राइट। दोनों तरीक़ों से आप जैसे भी आपको आसान लगे आप उसी फॉर्म में लिख दें, और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी ओमेगा की वैल्यू डालते चले जाएं और अपना प्लॉट बनाते चले जाएं। Omega is varied from zero to infinity. जो आपका ओमेगा है ना, जो फ्रीक्वेंसी है, ये ज़ीरो से इन्फिनिटी आप वेरी करेंगे। कैसे भाई, समझते हैं ज़रा। अच्छा ये तो कहानी है, अभी कहानी समझ में आ जाएगी। एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस चलो पढ़ लेते हैं। An advantage using polar plot is that it depicts the frequency response characteristics of system over the entire frequency range in a single plot. अच्छा जी, एक ही प्लॉट के ऊपर आप पूरी की पूरी फ्रीक्वेंसी रेंज देख सकते हैं। चलो सही है। One disadvantage that polar plot does not clearly indicate the contribution of each individual factors. हाँ देखें, अब हमें ये क्लियरली नहीं पता चल रहा कि भाई इसमें मैग्नीट्यूड कितना इम्पैक्ट कर रहा है, इसमें फ्रीक्वेंसी कितनी इम्पैक्ट कर रही है, जबकि बोडे प्लॉट में हमें क्लियरली पता चल रहा है कि मैग्नीट्यूड कितना है, फ्रीक्वेंसी कितनी है। अब ये एक सिस्टम है छोटा सा हमारे पास, वन ओवर एस लेट से, तो एस की जगह पे लिख दिया हमने जे ओमेगा। अब ये ओमेगा क्योंकि जे डिनोमिनेटर में है तो इसको रैशनलाइज करके हमने minus J into one over omega बनाया, रैशनलाइज किया इसको सिंपल, ताकि जे ऊपर आ जाए। आ, कोशिश किया करें जब भी आपके पास कोई इस तरह के क्वेश्चन हो, आपके पास आयोटा डिनोमिनेटर में आ रहा है, उसको रैशनलाइज करके आयोटा न्यूमिनेटर में ही लेके आए।
तो उसके बाद फिर क्या किया है, इसको मैं पोलर फॉर्म में यूँ लिख सकता हूँ one over omega into angle इसका माइनस नाइन्टी। ठीक, अगर आप यूँ नहीं भी करना चाहते तो आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं कि रियल पार्ट है इसका ज़ीरो, इमेजनरी पार्ट है माइनस वन ओवर ओमेगा। आगे बात समझ। फिर क्या करना है, फिर यही करना है, ओमेगा मैं इसके अंदर डालता जाऊंगा ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक, और ये ग्राफ मैं पूरे का पूरा प्लॉट करता चला जाऊंगा। समझ आई बात की? रियल पार्ट मेरे पास ज़ीरो है तो रियल पार्ट में ये कहीं नहीं जा रहा। अलबत्ता जो इमेजनरी पार्ट है, यहाँ पे आप लोग देखते चले जाओ, एंगल माइनस नाइन्टी है, ओमेगा जैसे जैसे मैं बढ़ाता चलूँगा इमेजनरी पार्ट मेरा वैसे वैसे ऊपर की तरफ आता चलेगा। यहाँ पे जब मेरा इन्फिनिटी होगा, वन ओवर इन्फिनिटी यानी कि ज़ीरो, और जब ज़ीरो होगा तो ये वन ओवर ज़ीरो यानी कि इन्फिनिटी। इधर इन्फिनिटी जब आंसर इन्फिनिटी है, यहाँ पे जब आंसर ज़ीरो है, यहाँ जब ओमेगा ज़ीरो है, यहाँ पे जब ओमेगा इन्फिनिटी है। Omega is equal to infinity का मतलब ये है कि वन ओवर ज़ीरो, यहाँ पे यानी one over zero. Omega is equal to zero का मतलब है वन ओवर ज़ीरो यानी कि इन्फिनिटी। मेरी बात समझ नहीं आई होगी, परेशान हो गए होगे यार। आराम से ना इसके अंदर ओमेगा की वैल्यू डालते चले जाओ ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक, और डॉट्स बनाते चले जाओ, एंड पे कनेक्ट कर देना उसे। सिमिलरली अगर ये हो G of S is equal to S, S की जगह पे अगर मैं जे ओमेगा डाल दूँ तो फिर क्या होगा? एक्सक्यूज़ मी, मुझे कॉल आ रही है जो कि मैं अभी कैंसिल कर रहा हूँ। अच्छा, तो क्या कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, ओमेगा एंगल 90, ये इसमें इस तरह बन जाता है। ओमेगा की वैल्यू मैं डालता चला जाऊँगा, जब ओमेगा ज़ीरो है तो यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा, यानी कि इमेजनरी पार्ट इसका ज़ीरो, और इन्फिनिटी के ऊपर इमेजनरी पार्ट इन्फिनिटी, ये तो सिंपल है। तो ये इस तरह से मेरे पास ये एक बन जाएगा नाइक्विस्ट प्लॉट, जब G of S is equal to S इस फॉर्म में आपके पास हो। अब ये जो एग्जांपल है ना, ये अगर आप कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी। जे ओमेगा प्लस वन यानी कि S plus one, let से इस तरह का है। यहाँ पे रियल पार्ट है आपके पास वन, इमेजनरी पार्ट है जे इंटू ओमेगा। ठीक, तो मैं अब क्या कर रहा हूँ, मैंने जिस आपको पहले बताया, ओमेगा आप ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक वेरी करते चले जाते हैं, zero one two blah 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 up to infinity. जब ओमेगा था ज़ीरो, जब मैंने इधर ज़ीरो लगाया तो मेरे पास क्या आया, J into zero plus one. Real part है इसका वन, इमेजनरी पार्ट है इसका ज़ीरो, राइट, ऐसा बन जाएगा। जब ओमेगा वन हो जाएगा तो ये जे प्लस वन आ जाएगा, यानी कि रियल पार्ट भी वन, इमेजनरी पार्ट भी वन। जब ओमेगा आपके पास टू होगा तो ये टू जे प्लस वन हो जाएगा, यानी कि imaginary part two, real part one. इसी तरह जब इन्फिनिटी आ जाएगा ओमेगा तो ये infinity into J plus one.
राइट। तो अब क्या हुआ, जब ओमेगा ज़ीरो था तो रियल पार्ट की जगह वन, इमेजिनरी पार्ट पे ज़ीरो, यानी कि ये पॉइंट। ओमेगा जब वन था तो ये पॉइंट, जब टू ये पॉइंट, इसी तरह जब ओमेगा इन्फिनिटी था तो ये पॉइंट। मेरे ख्याल से अब आपको समझ में आ गई होगी, नहीं आई तो यही बात मेरी दोबारा से एक दफ़ा प्ले करके देखो। अच्छा जी, अब थोड़ा सा और एडवांस चलते हैं, one over S plus one पे आ जाते हैं। तो क्या है भाई, इमेजिनरी आयोटा आपके पास है डिनोमिनेटर में, तो आपको पता है कि ये काम हमें पसंद नहीं है, तो इसको रैशनलाइज करते हैं। जे ओमेगा प्लस वन है, तो रैशनलाइज करने का मतलब ये है कि इमेजिनरी पार्ट के साथ आप नेगेटिव साइन लगाते हैं और उसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हैं दोनों साइड्स पे। तो इस तरह से पूरी कार्रवाई की और मेरे ख्याल से मैथमेटिक्स के तो आप माशाल्लाह चैम्पियन होंगे, मुझसे तो अच्छा ही आता होगा मैथमेटिक्स। तो ये इस तरह से आपके पास एक सिंपल सा ट्रांसफ़र फंक्शन की फॉर्मेट बन जाती है, जिसमें रियल पार्ट अलग है, इमेजिनरी पार्ट अलग है। अब यहाँ पे आप लोग रियल पार्ट का आंसर लिखेंगे, यहाँ पे आप लोग इमेजिनरी पार्ट का आंसर लिखेंगे और ओमेगा को ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक वेरी करते चले जाएंगे। ओके, तो क्या है, जब ओमेगा था आपके पास ज़ीरो, ये वन और वन प्लस ज़ीरो, यानी कि रियल पार्ट रह गया वन, इमेजिनरी पार्ट क्या है ज़ीरो ओवर आगे तो जो भी होगा ज़ीरो ही होगा, तो इमेजिनरी पार्ट इसका ज़ीरो। जब ज़ीरो पॉइंट फाइव डाला तो आपके पास रियल पार्ट आया पॉइंट एट, इमेजिनरी पार्ट आया पॉइंट फोर। इसी तरह जब वन डाला तो one by two minus one by two. इस तरह आपने ढेर सारे प्लॉट्स लेने हैं, ढेर सारे पॉइंट्स लेने हैं, मतलब इतने पॉइंट्स लें कि आपको जो ग्राफ की नौइयत है ना वो पता चल जाए। कभी-कभी ऐसा होता है कि ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन बन रही थी तो फिर आपको ज़्यादा पॉइंट्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आ, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये एक अच्छी टेक्निक है कि आप इतने पॉइंट्स लें कि आपको ग्राफ का जो आ, आपको पता चल जाए ग्राफ कहाँ जा रहा है, इतने पॉइंट्स आपके होने चाहिए। तो जब ये मैंने प्लॉट किया तो मुझे पता चला मेरा ग्राफ कुछ इस तरह से बन रहा है। आ गई समझ? नहीं आई। अच्छा, अब ये बात ये है कि अगर मैं रियल और इमेजिनरी यानी कि रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट्स की फॉर्म में लिखूं या पोलर कोऑर्डिनेट्स की फॉर्म में लिखूं, बात वही है। इसको मैं जब कन्वर्ट करूंगा वन प्लस ज़ीरो जे को इस फॉर्मेट में, पोलर फॉर्म में, तो ये क्या आएगा one into angle of zero. तो बात वही है कि वन इसका मैग्नीट्यूड ज़ीरो डिग्री के ऊपर, उसके बाद फिर ज़ीरो पॉइंट नाइन इसका magnitude minus twenty six degree angle के ऊपर, ज़ीरो पॉइंट सेवन इसका magnitude minus forty one degree angle के ऊपर, इसी तरह ज़ीरो पॉइंट फोर इसका मैग्नीट्यूड कितने minus sixty three degree angle के ऊपर। तो आप पॉइंट्स प्लॉट करें बेशक पोलर फॉर्म के ज़रिए या रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट के, कार्टेशियन कहते हैं इसको, क्या कहते हैं, या रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट्स के ज़रिए। आपने बस ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक चंद पॉइंट्स लेने हैं, वहाँ पे आपने डॉट लगाते चले जाना है, उसके बाद इन सबको आपस में मिला देना है।
आई बात समझ? अब ये एग्जांपल ज़रा खुद से करो, ये पॉइंट्स लेते जाओ, इस तरह ग्राफ मुझे बना के दिखाओ, और बाकी अगली क्लास में इसके स्टेबिलिटी क्राइटेरिया और निकोला चार्ट आप लोगों को पढ़ाता हूँ। आई थिंक काफ़ी कैसे चल गई है। ठीक है, मैं बंद कर रहा हूँ। Thank you so much.